Welcome to Gyantech Monu guys. आज की शुरू बात करने वाला आप लोग को ऑनलाइन एग्जाम और Offline Exam kaise Dena hai फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट को, फोर्थ सेमेस्टर स्टूडेंट को, सिक्स सेमेस्टर स्टूडेंट को और सेकंड फेज स्टूडेंट को, ठीक है। ये वीडियो सोल रेगुलर NCWEB तीनों के लिए होने वाली है, ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है सोल रेगुलर NCWEB फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट उनका फाइनल डेट से रिलीज कर दिया गया है, ठीक है। वहीं NCWEB के जिनका एग्जाम नवंबर दिसंबर में पोस्टपोन्ड हुआ था उनका भी डेट शीट रिलीज कर दिया गया है। नवंबर दिसंबर आप लोग का सेकंड फेज मार्च में एग्जाम होगा, ठीक है। अब बात करते हैं ऑनलाइन एग्जाम कैसे होगा और Offline Exam कैसे होगा। तो सबसे पहले बात कर ऑनलाइन एग्जाम आप लोग का एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एग्जाम से आप लोग को एक हफ्ता पहले आप लोग का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। वहीं बात कर ले ऑफलाइन एग्जाम में आप लोग का एडमिट कार्ड कब आएगा, तो आप लोग का भी एक हफ्ता पहले होगा आएगा, ठीक है। लेकिन आप लोग का इस एडमिट कार्ड में आप लोग का एग्जामिनेशन सेंटर होगा, ठीक है, जिसमें आप लोग को उस एग्जामिनेशन सेंटर पर जाकर आप लोग को एग्जाम देना है, ठीक है। एड्रेस आप लोग का मेंशन रहेगा और जिस भी स्कूल या कॉलेज आप लोग का सेंटर होगा उसमें आप लोग को जाके देना होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आप लोग का रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो आप लोग डीयू और NCWEB के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका एग्जामिनेशन फॉर्म आ चुका है, तो आप लोग रजिस्ट्रेशन जाकर कर सकते हो, ठीक है। वहीं सोल की बात कर ले तो सोल का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता, एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन होता है जो कि OBE पोर्टल के लिए होता है। जब आप लोग का एडमिट कार्ड रिलीज होगा तभी आप लोग का OBE पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। वहीं बात कर ले ऑफलाइन एग्जाम में रजिस्ट्रेशन होता है, तो ऑफलाइन एग्जाम में कोई रजिस्ट्रेशन आप लोग का नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें आप लोग को एग्ज़ाम में कितना टाइम मिलता है ऑनलाइन में, तो मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग को एग्ज़ाम में टोटल पाँच आवर का टाइम मिलता है, जिसमें आप लोग को तीन आवर का टाइम मिलता है आंसर लिखने के लिए, एक आवर आपको आप लोग को टाइम मिलता है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड और अपलोडिंग करने के लिए, और एक आवर का लास्ट जो आप लोग को टाइम मिलता है आप लोगों को किसी टेक्निकल इशू की वजह से आप लोग आंसर अपलोड नहीं कर पाए हो तो आप लोग को उसके लिए एक आवर इस तरह मिलता है, ठीक है। वहीं बात कर ले ऑफलाइन एग्जाम में कितना टाइम मिलता है, तो ऑफलाइन एग्जाम में आप लोग को सिर्फ तीन आवर का टाइम मिलता है जो कि आप लोग को लिखने के लिए मिलता है। ये जो दो आवर है ये आप लोग को नहीं मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बात कर लेते हैं आप लोग को एग्ज़ाम में कितने क्वेश्चन आते हैं, तो ऑनलाइन एग्जाम में छः से आठ क्वेश्चन आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। वहीं बात कर लें आप लोग को ऑफलाइन एग्जाम में आप लोग कितना क्वेश्चन मिलेगा, तो आप लोग ऑफलाइन एग्जाम में भी छः से आठ क्वेश्चन देखोगे, ठीक है। अब बात कर लें आप लोग को कितने क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। तो आप लोग को चार क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। आप लोग को पेज जो यूज करना है, आप लोग को ए फोर साइज का पेज यूज करना है। एक आंसर आप लोग को चार या पाँच पेज में देना है। अगर आप लोग नॉमिनिकल बना रहे हो तो चार या पाँच पेज से भी ज़्यादा आंसर दे सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग थ्योरी कर सकते हो चार से पाँच पेज बहुत है, ठीक है। वहीं बात कर ले ऑफलाइन एग्जाम में, तो ऑफलाइन एग्जाम में भी आप लोग को चार आंसर देना है, जैसे कि आप लोग ऑनलाइन एग्जाम में देते थे अभी तक, ठीक है।
आगे पॉइंट की बात कर ले आप लोग का ऑनलाइन एग्जाम में एग्ज़ाम हार्ड होगा या इजी होगा, तो मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग का एग्ज़ाम बिल्कुल ईजी होने वाला है, ठीक है, क्योंकि आप लोग का ऑनलाइन होगा और ओ बी मोड में होगा। ओ बी मतलब ओपन बुक एग्जामिनेशन, जो कि आप लोग बुक से खोलकर आंसर लिख सकते हो, ठीक है। नहीं तो मैं आप लोग को वीडियो के थ्रू आंसर प्रोवाइड कराऊंगा, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना, ठीक है। वहीं बात कर ले ऑफलाइन एग्जाम में एग्ज़ाम हार्ड होगा या ईजी होगा, ठीक है। तो जो स्टूडेंट स्टडी किए हैं उनके लिए तो यहाँ पे एग्ज़ाम हार्ड नहीं होने वाला है, लेकिन जो स्टूडेंट स्टडी नहीं किए उनके लिए हार्ड होने वाला है, और जो स्टूडेंट स्टडी किए उनके लिए तो बिल्कुल ईजी होने वाला है, ठीक है। वहीं बात कर ले आप लोगों को पता है कि फोर्थ सेमेस्टर का स्टडी मटेरियल आप लोगों को सोल की वेबसाइट पर मिल जाएगा, लेकिन सिक्स सेमेस्टर का स्टडी मटेरियल मिलेगा, लेकिन कुछ कोर्सेज का मिलेगा, ठीक है। तो आप लोगों को पता है कि सोल का सिस्टम कितना घटिया है, अभी तक कोई भी स्टडी मटेरियल उपलब्ध नहीं कराया गया हार्ड कॉपी में आप लोग को एसोल की तरफ से, ठीक है। तो मैं आप लोग को प्रिपरेशन के लिए आप लोग बताऊंगा, आप लोग टेन ईयर परचेज करके अपना एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो मैं आप लोग को आगे क्वेश्चन के थ्रू आप लोग को कुछ हेल्प करूँगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आप लोग की है ऑनलाइन एग्जाम में चीटिंग होती है, तो हाँ बिल्कुल आप लोग चीटिंग कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ना ही आप लोग का कोई कैमरा लगा होता है, आप लोग किताब से भी चोरी करके लिख सकते हो, ठीक है। ऑफलाइन एग्जाम में तो ऑफलाइन एग्जाम में आप लोग का चीटिंग होता है, लेकिन अगर आप लोग खुद से प्रिपरेशन करके जाओगे तो काफ़ी अच्छा परसेंटेज होगा, क्योंकि आप लोग को जो आंसर आएगा आप लोग खुद लिखोगे, लेकिन आप लोग वहाँ पे चीटिंग कर सकते हो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो पेज मैंने आप लोग को बता दिया है कि आप लोग को ए फोर साइज़ का पेज यूज़ करना है, ठीक है, या फिर रजिस्टर का ही पेज यूज़ कर सकते हो, ठीक है, आंसर लिखने के लिए, ठीक है। मैंने आप लोग को बता दिया थ्योरी अगर आप लोग कर रहे हो तो चार से पाँच पेज में आंसर देना है आप लोग को, अगर आप लोग न्यूमेरिकल बना रहे हो तो उससे ज़्यादा पेज में भी आंसर दे सकते हो, ठीक है। ऑफलाइन एग्जाम में आप लोग को क्या पेज लेना पड़ेगा, तो नहीं, आप लोग ऑफलाइन एग्जाम में कोई पेज लेना नहीं पड़ेगा। आप लोग को जिस एग्जामिनेशन सेंटर सेंटर पे जाओगे आप लोग को वहीं पे पेज दिया जाएगा, आप लोग को उसी पेज में आंसर करना है। तो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि आप लोग को ऑनलाइन एग्जाम और ऑफलाइन एग्जाम कैसे देना है। तो इस वीडियो को सब के साथ शेयर कर देना, और चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कर देना, इस वीडियो को सब के साथ शेयर कर देना। और टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, वीडियो के आप लोगों को टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।